वाईफाई लगवाने के दो दिन के बाद ही एक सपना नहीं होता, एक ड्रीम तोड़ने वाली बात, मेरा वाईफाई कनेक्शन कटवा दिया गया। वीडियो नहीं बनाना, नहीं बनाना, अच्छे घर की लेडीज़ वीडियोज़ नहीं बनाती है। मैंने अपने हस्बैंड को ब्लॉक कर दिया, अपने उन फैमिली मेम्बर्स सबको ब्लॉक कर दिया कि वो मेरी वीडियोस को देख ही नहीं सके। और मेरी जितनी भी वायरल वीडियो है ना, वो सब बाथरूम की है। घर में रह के भी आप बहुत सारे जॉब्स कर सकते हो, बस आपको ये करना है कि हेलो एवरीवन, मेरा नाम Arti Singh है और आपने मुझे कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देखा होगा, फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब पे, और मुझे यहीं से एक पहचान मिली है कि मैं Arti Singh हूँ। तो मैं आज आपको अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बताऊंगी। संघर्ष, संघर्ष के बिना किसी का जीवन नहीं है, बिना संघर्ष के तो जीवन ही नहीं है। जब तक हम हैं यहाँ पे तब तक हमें संघर्ष करना ही करना है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं यहाँ क्यों और कैसे आई हूँ। मेरी स्कूलिंग हुई है Dhanbad झारखंड से और मेरा मैं एक बहुत ही जॉली नेचर की लड़की हुआ करती थी। सबसे फ्रेंडशिप करना, दोस्ती करना मुझे बहुत अच्छा लगता था और आज वो सब दोस्त, ऐसा नहीं है कि मेरे कोई ख़ास दोस्त रहे हैं, लेकिन मैंने जिससे भी दोस्ती की है, मेरी दोस्ती बहुत ही अच्छी और घनिष्ठता वाली है और आज भी वो दोस्त मेरे साथ है। आगे की पढ़ाई के लिए मैं दिल्ली आई। दिल्ली में पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई मेरी, मेरी शादी हो गई। 19 के एज में मेरी शादी हो गई। शादी भी इस कंडीशन में हुई कि आ, मेरी फादर इन लॉ बहुत ज़्यादा बीमार रहते थे। 15 मई 2008 में मेरी शादी हुई और इकतीस मई 2009 को मेरी बेटी भी हो गई। और आ, मैंने अगर बताऊं तो मैं एक चुलबुली सी, एक जॉली सी नेचर वाली लड़की, घर गृहस्थी वाली कैसे बन गई। और ये जर्नी ऐसा नहीं है कि बहुत छोटा रहा, बहुत छोटा चला। आठ नौ साल मैंने घर गृहस्थी में ही बिताया। पढ़ाई कंप्लीट नहीं हो पाई। ऐसा नहीं है कि मैंने शादी के बाद एग्ज़ाम नहीं दिए या पढ़ाई कंप्लीट करने की कोशिश नहीं की, लेकिन नहीं, मुझसे नहीं हो पा रहा था। मेरी ज़िंदगी बस एक गृहस्थी में बस के एक टिपिकल हाउस वाइफ, घूंघट वाली बहू के तौर पे बस रह गया था। मैं शादी के आठ नौ साल तक भी छोटी सी छोटी ज़रूरत, यानी घर में बहुत सारी चीज़ें होती है जिसकी हमें नीड होती है, खुद से घर से बाहर या घर के आंगन से बाहर निकल के हम दुकान पे से कोई सामान भी लेके नहीं आ सकते थे। अपनी ज़रूरत को अगर हमें पूरी करनी होती थी तो हम डिपेंड होते थे अपने पति के ऊपर या फैमिली में किसी बड़े के ऊपर कि वो हमारे साथ जाएंगे तब हम कोई सामान लाएंगे या हमारी कोई पूर्ति होगी किसी तरीके की। तो ऐसा कुछ नहीं हो पाता था। बहुत नीड होती थी बहुत सारी चीज़ों की, तो वो सब चीज़ें होते हुए भी नहीं होता था क्योंकि हम डिपेंड थे अपने पति पे और अपनी फैमिली पे। मेरी लाइफ में मेरा ड्रीम बहुत बहुत सारे ड्रीम मैंने देखा था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं एक बहुत ही चुलबुली सी लड़की हुआ करती थी, लेकिन शादी के बाद मैं टिपिकल एक हाउस वाइफ बन के रह गई। 2013 में पहली बार मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि आ, मुझे यूट्यूब वीडियो बनाना है। मैं देखती थी पहले कुकिंग वीडियोस देखती थी, बहुत सारे यूट्यूबर थे जो कुकिंग करते थे। मेरा बहुत मन करता था कि मैं मैं भी वीडियोस वगैरह करूं। मैंने अपने हस्बैंड से कहा, उस टाइम पे मेरे पास कोई फ़ोन नहीं था, ना तो वो छोटे डब्बे वाला फ़ोन, ना तो कोई एंड्रॉयड फ़ोन। फिर मैंने अपने हस्बैंड को बोला मुझे एक फ़ोन दिला दो, मैं अपना फेस रिवील नहीं करूँगी और मैं कुकिंग वीडियोस बनाया करूँगी, आप करो मेरे लिए कुछ करो, क्योंकि मैं घर बैठे कुछ करना चाहती हूँ और यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि हम घर बैठे भी कर सकते हैं बहुत अच्छा। उस टाइम पे मुझे ये भी नहीं पता था कि यूट्यूब से अर्निंग होती थी, लेकिन मैं अपने आप को बिज़ी रखना चाहती थी, कुछ ना कुछ करना चाहती थी। फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे फ़ोन दिलाया 2013 में कि हाँ तुम वीडियोज़ स्टार्ट करो, तुम कर सकती हो। उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया, उन्होंने मुझे फ़ोन दिलाया। फिर नेट रिचार्ज करवाना बहुत मतलब उस टाइम पे यूट्यूब वीडियोज़ अगर देखते थे, अगर हज़ार एमबी की हम नेट रिचार्ज करवाते थे तो पाँच सौ एमबी तो दो तीन वीडियो देखने में ही निकल जाता था। तो नेट की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई कि अब कैसे क्या करें, क्योंकि कुछ चीज़ें सीखने में ही वो नेट सारा ख़त्म हो जाता था। फिर मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि वाईफाई लगवा दो, उन्होंने मेरा वाईफाई लगवाया और वाईफाई लगवाने के दो दिन के बाद ही एक सपना नहीं होता, एक ड्रीम तोड़ने वाली बात, मेरा वाईफाई कनेक्शन कटवा दिया गया। घर के बड़ों ने बोला कि बहू शायद हाथ से निकल जाएगी, इतना भी सर पे मत चढ़ाओ। वाईफाई कनेक्शन कटवा दिया गया, तो मेरे सपने को शायद उस दिन ही मेरे ड्रीम को तोड़ दिया गया। लेकिन मेरे अंदर एक आत्मविश्वास था कि मैं कुछ ना कुछ ज़िंदगी में करूँगी, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि मैं अपने हस्बैंड पे पूरा डिपेंड थी, घर के बड़ों बड़े जो बोलते हैं उस पर डिपेंड थे हम, तो कुछ अपने मन से हम लोग नहीं कर सकते। आज भी इंडियन फैमिली में बहुत सारे घर या बहुत सारी लेडी ऐसी हैं, फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट इंडिया में लेडी ऐसी हैं जो कि अपने हस्बैंड और अपने फैमिली पे ही डिपेंड करती है, अपने आप से वो कुछ नहीं कर सकती। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा था और आज भी ऐसा ही है। ऐसा नहीं है कि मैं अपने हस्बैंड के बिना या हस्बैंड के परमिशन के बिना मैं कुछ काम करती हूँ, वो चलो एक अलग बात हो गई। लेकिन जब मेरा 2013 में ये ये सब कुछ हुआ तो नेक्स्ट तो मेरी कभी हिम्मत ही नहीं हुई बोलने की। मुझे पता था कि अब तो कुछ ख़त्म ही हो गया, अब कुछ हम कर ही नहीं सकते हैं। फिर वैसे ही निकला सब कुछ। 2018-19 में जब लॉकडाउन हुआ 20 में, तब टिकटॉक आया था। टिकटॉक में आ, मैंने वीडियोस बनाना स्टार्ट किया। उसमें भी आ, मेरे हस्बैंड ने मना कर दिया मुझे कि वीडियो नहीं बनाना, नहीं बनाना, अच्छे घर की लेडीज़ वीडियोस नहीं बनाती है। उनकी उस टाइम पे ऐसी थिंकिंग थी, तो उन्होंने मना कर दिया वीडियोस बनाना। काफ़ी लड़ाई कलेश सब झगड़ा सब कुछ हुआ। फिर मैंने एक वीडियो बनाना बंद कर दिया। फिर मैंने कुछ दिनों के बाद फिर, क्योंकि उस टाइम पे ना बड़ा ट्रेंड पे आ गया था टिकटॉक लॉकडाउन के टाइम, हस्बैंड भी घर में ही पूरा दिन रहते थे, तो एकदम से ट्रेंड से आ गया डेली खाना बनाना, स्टेटस पे लगाना। तो हो सकता है चीज़ें उन्हें समझ में आई होगी। मैंने एक दिन देखा उनके फ़ोन में ये ऐप है टिकटॉक, तो थोड़ी हिम्मत हुई, मैंने भी डाउनलोड कर लिया और डेली मैं थोड़ा बहुत खाने की जो हम लॉकडाउन में बनाया करते थे वो सब पोस्ट करने लगी। फिर मैंने एक डुएट किया हेयर स्टाइल का किसी फॉरेनर के साथ, वो करके मैंने छोड़ दिया। दो तीन दिन के बाद मैंने जब वापस टिकटॉक खोला तो मैंने देखा उसमें thirty seven to thirty eight million views आए हुए हैं। मैं बहुत खुश हो गई और रातों रात उसमें फिफ्टी फोर थाउजेंड फॉलोवर भी हो गए थे। मैं बहुत खुश हुई। मैंने जब अपने हस्बैंड को बताया, उनको समझ में नहीं आया कि क्या बोल रही है, वापस फिर कि दोबारा नहीं हो जाए ये सब चीज़। मैंने अपने हस्बैंड को ब्लॉक कर दिया, अपने उन फैमिली मेम्बर्स सबको ब्लॉक कर दिया कि वो मेरी वीडियोस को देख ही नहीं सके और कोई इन तक कोई बात ही ना पहुँचे।
मैं रात में लॉकडाउन के टाइम जैसे कि बताया सब लोग घर में ही रहते थे, दिन में तो हिम्मत ही नहीं होती थी कि मैं वीडियोस बनाऊँ या सबके साथ मैं कुछ कर सकूँ। रात में सोने का इंतज़ार करती थी कि ये लोग सोए तो मैं वीडियोस बनाऊँ। तो तीन तीन बजे रात तक मैं वेट करती थी कि ये लोग सोएंगे तब मैं वीडियो बनाऊँगी। तो जब ये लोग सोते थे तो मैं तीन बजे रात में, ढाई बजे रात में, क्योंकि उस टाइम पे ना शेड्यूल ऐसा हो गया था सबका कि कोई सोता ही नहीं था। फिर भी मैं वेट करती थी क्योंकि मैं जो भी हेयर स्टाइल वीडियोस बनाती थी और डालती थी वो सब वायरल हो रहे थे। और तीन बजे रात तक अगर मैं बताऊं तो बाथरूम में बैठ बैठ के छिप छिप के वीडियोस बनाती थी मैं। तो वो तीन बजना, और ये चीज़ ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक दिन चला, मैं डेढ़ दो महीने तक बाथरूम में बैठ के वीडियो बनाई हूँ। शायद आप लोगों को यकीन नहीं होगा, टिकटॉक की मेरी जितनी भी वायरल वीडियो है ना वो सब बाथरूम की है। तो बाथरूम में बैठ के मैंने वीडियो बनाई है हस्बैंड के डर से कि कहीं वो गुस्सा नहीं हो जाए, क्योंकि लॉकडाउन के टाइम में ना थोड़ा हस्बैंड लोग जब ग्रुप उनका मिलता था तो थोड़ा अल्कोहलिक हो जाते थे, वो लोग ड्रिंक करते थे, तो गुस्सा ज़्यादा लेवल, बहुत उच्च लेवल की लड़ाई हो जाती थी इस वीडियोस को लेके। अगर मैं मजाक में भी कुछ बोल देती थी, क्योंकि मुझे पता था वायरल हो रही है, लेकिन घर में किसी को नहीं पता था वीडियोस चल रही है मेरी, क्योंकि मैंने सबको ब्लॉक किया था और कोई मुझे देख भी नहीं पा रहे थे। और हस्बैंड को यही पता था मेरी बीवी बहुत अच्छी है, वो मेरी बात मान के उसने सब कुछ बंद कर दिया है। तो एक दिन की बात है, मेरे हस्बैंड को किसी ने वीडियो दिखाया कि ये तेरी तेरी वाइफ की वीडियो है। मेरे हस्बैंड को वो वीडियो इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने फेसबुक स्टोरी पे मेरी वीडियो लगा दी। मैंने देखा कि मेरे हस्बैंड ने मेरी वीडियो कैसे लगा दी, मैंने तो उनको ब्लॉक किया हुआ है। उस दिन मैंने उनको फिर सारी बात बता दी कि ऐसी ऐसी बात है, मैंने आपको ब्लॉक किया हुआ था। ये कह रहे बहुत अच्छा कर रही हो, बहुत अच्छा डिज़ाइन बनाया तुमने, ये वो ऐसे ही करो। उस दिन के बाद से मेरे अंदर थोड़ी हिम्मत आई, क्योंकि मुझे सबसे ज़्यादा अगर बताऊं तो पति का सपोर्ट बहुत बड़ा सपोर्ट होता है। अगर पति सपोर्ट करे ना फिर, और जो लेडी होती है ना वो कभी किसी से नहीं डरती है फिर। तो ऐसे ही मुझे मेरे पति का फिर सपोर्ट मिलने लगा। फिर मैं एक से एक हेयर स्टाइल जो भी मेरे दिमाग में खुद से, मन से या यूट्यूब से देख के मैं बनाती थी, सारी वीडियोस बहुत अच्छी चलने लगी, सब बहुत अच्छी पहचान मिली मुझे। फिर टिकटॉक बंद हो गया, बहुत सारे लोगों ने बोला तुम मर तो नहीं गई हो, ज़िंदा हो कि नहीं हो। मैंने फिर इंस्टाग्राम पे रील्स डालना स्टार्ट किया, क्योंकि जैसे ही जिस दिन मैं इंस्टाग्राम मैंने ज्वाइन किया उसी दिन रील का फीचर आ गया था। मैंने इंस्टाग्राम पे रील डालना स्टार्ट किया, वहाँ पे भी मुझे बहुत प्यार मिला, बहुत प्यार मिला। जब मेरी आ, मैं दो महीने तीन महीने में ही मैंने दो लाख इक्कीस हज़ार फॉलोवर कर लिए, लेकिन दो लाख इक्कीस हज़ार फॉलोवर करने के बाद मेरी आईडी हैक हो गई। क्योंकि अगर बोलूँ तो मैं सच में बहुत जॉली नेचर की हूँ और मैं बहुत जल्दी लोगों पर ट्रस्ट कर लेती हूँ। टर्की का कोई हैकर था, उसने मुझे मैसेज किया कि आपका आईडी बहुत बढ़िया चल रहा है और आपको हम ब्लू टिक देना चाहते हैं। उस टाइम पे हमें कुछ भी नहीं पता था कि अगर ऐसा कुछ होता है तो डायरेक्ट इंस्टाग्राम से नोटिफिकेशन या हमें ब्लू बैच के लिए अप्लाई करना पड़ता है, तो ऐसा कुछ नहीं था। मैंने सामने से उस हैकर को ओ टी पी दे दिया और बहुत आराम से मैं दे रही हूँ वो सब कुछ जो जो मुझसे मांग रहा है। मैंने देखा मेरी तो आईडी ही बंद हो गई और मैं इतनी डिप्रेस्ड हो गई, इतनी डिप्रेस्ड हो गई कि मतलब डिप्रेशन में चली गई थी मैं। फिर मेरे दोस्तों ने, मेरे हस्बैंड ने, सब लोगों ने बहुत सपोर्ट किया। फिर मैं ज़ीरो पे आई हूँ और अभी इस दो साल में मैंने हाफ़ मिलियन क्रॉस कर लिया है। तो बस ये है कि मैं टूटी नहीं। हाँ थोड़ा टाइम लगता है, बस अपने ऊपर आप विश्वास रखो तो वो सारे काम होते हैं जो आप करना चाहते हो, जो आप मुकाम पूरा करना चाहते हो। बस टूट के आप बिखरो मत। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे आप घर बैठे पैसे कमा सकते हो, जैसे मैंने कमाए हैं, तो आप लोग भी कर सकते हो। बस मैं अगर मैं बोलूँ तो आज मैं मोटिवेट औरत को कम और हस्बैंड लोगों को और इंडिया के उन पतियों को मैं करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप लोग अपनी वाइफ को सपोर्ट करो। अगर आपको लगता है ना कि आपकी वाइफ टैलेंटेड है, क्योंकि इंडिया की लेडी ना बहुत ही टैलेंटेड होती है, वो अपने आप में ना कुछ भी कर सकती हैं। मतलब अगर आपको लगता है कि आपकी वाइफ गलत नहीं है, वो गलत नहीं कर रही हैं, वो गलत करना नहीं चाहती है, तो आप लोग प्लीज़ उनको सपोर्ट करो। और अगर आपके एक सपोर्ट से ना वो बहुत कुछ हासिल कर सकती है और घर बैठे अर्निंग कर सकती है। अगर फ्रेंड्स मैं आपको अपनी अर्निंग की बताऊं कि मैंने अपना फर्स्ट अर्निंग मुझे कितना मिला था, आप सुन के हैरान हो जाओगे। तो चलो मैं आपको बता ही देती हूँ मेरी फर्स्ट अर्निंग क्या थी इंस्टाग्राम पे। फर्स्ट अर्निंग मैंने ढाई सौ रुपये कमाए थे और उस ढाई सौ रुपये को भी पाके मतलब मैंने, मुझे इतनी खुशी हो रही थी कि मैं जिनको भी बता रही थी ना वो मेरे ऊपर हंस रहे थे और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि उस पर हंस क्यों रहे हैं। मतलब मुझे बहुत खुशी हुई थी कि मेरी फर्स्ट अर्निंग ढाई सौ रुपये हुई थी। वो क्या था कि आ, मुझे एक पोस्टर लगाना था, डाइटिशियन ने बोला था कि उनका डाइट प्लान हमें उनको स्टोरी पे लगाना है, उसका मुझे ढाई सौ मिला। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वो तो बहुत बड़ी डाइटिशियन है और इस काम को, जो काम मैंने किया है वो काम शायद दस हज़ार का था एक स्टोरी लगाने का, लेकिन मैंने बहुत आराम से ढाई सौ रुपये बोल दिया उनको। ये ढाई सौ रुपये पंद्रह बीस दिन तक तो चलता रहा और उस ढाई सौ रुपये को लेके मैं बहुत खुश थी। ऐसा नहीं है कि आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ही रह के काम करना है फ्रेंड्स, और आप बस सीढ़ी चढ़ते जाओ, रास्ते अपने आप ही निकलते जाएंगे। और आपको घर बैठे काम करना है, ऐसा नहीं है कि आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ही काम करना है। घर में रह के भी आप बहुत सारे जॉब्स कर सकते हो। बस आपको ये करना है कि आप गलत नहीं हो, आप सही रास्ते पे चल रहे हो, तो आप दृढ़ संकल्प लेके ना आप सिर्फ आगे बढ़ते रहो। इंडिया के हर महिलाओं को ना मैं बस यही बोलना चाहूँगी कि आप लोग छोटे छोटे कामों के लिए ना डिपेंड मत रहिए कि मुझे हस्बैंड से पैसा लेना है या मुझे अपने मम्मी पापा से पैसा लेना है तभी मैं वो काम कर सकती हूँ। दिन भर का ना सौ रुपये भी अपनी अर्निंग का ना वो बहुत लगता है, वो अपनी कमाई लगती है। हम अपनी कमाई से कुछ भी खरीद सकते हैं, अपने मन का खरीद सकते हैं। जब आप स्टार्ट करोगे ना ये जर्नी तो आपको ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग गिराने वाले भी होते हैं, नेगेटिव कमेंट्स भी आएंगे, पॉजिटिव भी आएंगे, लेकिन आपको दिल से नहीं लगाना है कि नेगेटिव किया है तो अब हम हार गए। बहुत सारे लोगों को मैं देखती हूँ कि वो मुझे कहते हैं कि हमने तो वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था, लेकिन ऐसे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि हमने बंद कर दिया। तो वो घबराना और उस चीज़ से भागने वाली बात होती है, तो घबराना नहीं है, स्टार्टिंग में ऐसा होता है, आपको नेगेटिव कमेंट भी आएगा, लोग आपको नहीं पसंद करेंगे। कभी होता है कि हम एक वीडियोस डालते हैं और इतनी वायरल हो जाती है, हम इतने वायरल हो जाते हैं। मैं इस जोश टॉक आशा के मन से मैं अगेन यही बोलना चाहूँगी उन पतियों से जिनकी पत्नियां बहुत टैलेंटेड हैं, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कुछ नहीं कर पाती हैं क्योंकि आप परमिशन नहीं देते हो। आप प्लीज़ आप उनको सपोर्ट करें, उनको आगे बढ़ने का मौका दें।
I am sure ये वीडियो देखकर आपके मन में भी एक जज्बा उठा है अपना एक नया वजूद बनाने का। चलिए ये नई शुरुआत साथ करते हैं। सही स्किल्स के साथ ट्रेन होकर जॉब रेडी बनते हैं with Josh Talks jobs for women. एक अच्छी जॉब दिलाने के लिए हमें जो स्किल्स चाहिए होती हैं, communication, resume building, interview crack करना, वो सारी स्किल्स हम सीखेंगे, जिससे हमें एक अच्छी गारंटीड जॉब भी मिलेगी और हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट भी बनेंगे। साथ पढ़ने, बढ़ने और सक्षमता की तरफ एक कदम बढ़ाने के लिए जुड़ते हैं josh talks job for women के साथ।